बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं इज़मा, आप देख रहे हैं Ezma food secret. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ homemade pizza. पिज़्ज़ा मैं बनाने वाले फ्राई पान में और साथ में मैं पिज़्ज़ा डो भी बनाना सिखाऊंगी। एक बॉल में दो कप मैदा लेंगे। मैदे को मैंने पहले ही छान लिया है। अब इसके अंदर वन टीस्पून इंस्टेंट यीस्ट लेंगे, two tablespoon milk powder, one teaspoon sugar, one teaspoon नमक। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वन कप नीम गर्म पानी लेंगे और डो को हम थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करेंगे। डो के अंदर तकरीबन एक कप टू टेबल स्पून पानी लगा है। वन टेबल स्पून ऑयल लेंगे और डो को तकरीबन हमें पाँच से छः मिनट तक गूंदना है। जितना अच्छा डो गूंदा हुआ होएगा उतना अच्छा रिज़ल्ट आएगा पिज़्ज़ा का। इसी बोल के अंदर ऑयल लगाएंगे। अब इसके अंदर डो रख देंगे और बचा ऑयल डो के ऊपर भी लगाएंगे और चारों तरफ फैला लेंगे। अब इसको हम कवर करके तकरीबन दो घंटे के लिए किसी गर्म जगह पर रखेंगे ताकि डो हमारी डबल हो जाए। चिकन टिक्का फिलिंग तैयार करने के लिए एक बोल के अंदर चिकन बोनलेस ले रही हूँ तीन सौ ग्राम, वन टीस्पून अदरक पाउडर, वन टीस्पून लहसुन पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी मिर्च, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक, one four teaspoon paprika powder, half teaspoon oregano add करेंगे। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको दस मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। अब फ्राई पान के अंदर टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम कर लिया है। ऑयल गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम चिकन टिक्का फिलिंग ऐड कर देंगे। अब इसको दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे और चिकन गल जाए और इसका कलर चेंज हो जाए। चिकन गल चुकी है। अब इसको हम साइड में रख देंगे ताकि ठंडा हो जाए। डो हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे। इसको तकरीबन हमें दो से तीन मिनट तक दोबारा से गूंदना है ताकि डो हमारा सेट हो जाए। अब इसको वह खुश्का लगाएंगे। इस डो के अंदर तकरीबन दो पिज़्ज़ा तैयार होंगे। इसको अच्छी तरीके से पेड़ा बना लेंगे। अब खुश्का लगा के इसको हम बेल लेंगे।
हमें डो को ना ज़्यादा मोटा बेलना है ना ज़्यादा पतला, इस तरीके से। अब इसको फ्राई पान के ऊपर रख देंगे और साइडों से इस तरीके से वो कर लेंगे और फोर्क से हम इसके अंदर होल कर लेंगे और उसको कुक करेंगे तकरीबन एक मिनट के लिए एक साइड से। एक मिनट हो चुके हैं, अब इसको पलट देंगे। एक मिनट के लिए इसके दूसरे साइड से भी इसको कुक करेंगे। अब इस पे हम pizza Sauce लगाएंगे। Pizza Sauce तीन से चार टेबल स्पून लगेगा। इसको चारों तरफ से फैला देंगे। अब इसके अंदर हम चेडर चीज़ ऐड करेंगे, कुक चिकन ऐड करेंगे इसके अंदर, शिमला मिर्च, आपको जो जो सी सब्ज़ी पसंद है आप वो चाहे ऐड कर सकते हैं, टमाटो, प्याज, गाजर और इसके ऊपर दोबारा से मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे। इसको खूबसूरती बढ़ाने के लिए दोबारा से चिकन ऐड करेंगे इसके अंदर, ब्लैक ऑलिव, और इसके साइडों से साइडों पे ऑयल लगा देंगे और इसको लो फ्लेम पर दस से बारह मिनट तक पकाएंगे। दस मिनट हो चुके हैं, पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार है। हम इसको पीस कर लेंगे। माशाल्लाह से पिज़्ज़ा बहुत मज़े का बना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मुझे सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।